असलाम अलेकुम बीबी न्यूज में आपका अस्तिख्वाल है मैं हूं सानिया न्यूज की शुरुआत करते हैं हिट लाइंस से बारत ने ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट 2022 को कर दिया मुस्तरित कहा के हिंदुस्तान की शबीहा को दाखदार करने की यह मुसलसल कोशिश है करनाटक में खौफनाग सडखारिसान नौफ राध लाग तीन गाड़ियों के आपस में तसादुम के नतीजे में पेश आया हादिशा वजिर्याजमोदी की पॉलिसियों की वज़े से बेरोसकार ठोकरे खाने पर मजबूर राहुल गांदी का वयान शिम्शबाद एरपोर्ट पर एक लाग सौदी रेयाल और भारी तलाई जेवराद सब्त और अब खबरों की तफसीर आज़ादी का अमरूत महाउसब की तहरत पचियतर अजलामी पचियतर डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स को मुलक गीर वाफ़ करने की एक हिस्से के तोर पर जे एंट की बैंक की दो डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स का आज वजिर्याजमोदी इफ्तता करने वाले हैं मरकजी हुकूमत के डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स स्रीनगर जिले में घंटा घर के खरीब लाल चौक और जमू जिले की च्छनी रामा में वाके हैं इस मौके पर मरकजी वजीर ममलेकत तालीम तुबाज सरकार स्रीनगर डी बी यू में मेहमाने खुसी होंगे जबके मरकजी वजीर ममलेकत एमो एस सहत और खांदानी बहबूत भारती प्रवीन पवार और जमू से मिंबर पार्लिमेंट जोगुल की शोर शर्मा जमू के जहनी रामा में बैंक के डी बी यू में मेहमाने खुसी होंगे कॉंग्रेस की साविक सदर राहूल गांदी नी यू पी पी एटी इमतिहान में चंद ओहदों के लिए 37 उमिदवारों को इमतिहान में शामिल होने पर कहा कि मोदी हुकुमत ने नौजवानों को रोजगार देने के नाम पर उन्हीं सिर्फ गुमरा करने का काम किया है राहूल ने कहा कि नोजवानों की इतनी बड़ी तेदाश सिर्फ चंद ओहदों के लिए पहुँची हैं इमतिहानी मराकेश दूर दूर रखे गए हैं जोसकी वज़े से नोजवानों को मजीद परिशाने का सामना है मुल्क के नोजवान वेरोजगार बेबस हैं और मोदी ने आँखे बंद कर रखी हैं करनाटक के होसन जिले में पेश आएं खौपनाक सड़क हादिसे में नौ अफराद थलाक हो गए ये हादिसा जराय ने तीन गाड़ियों के आपस में तसादम के नतीजे में पेश आया मने वालों में चार बच्ची भी शामिले और दस दीगर जख में हो गए पौलीस जराय के मताबिक अफ़ते की रात तकरीपन कियारा बजे होसन जिले में दूद के टैंकर करनाटक स्ट्रीट रोर ट्रांसपोर्ट कॉर्परेशन की बस और एक टैंपो के दर्मियान हादिसा पेश आया हलाक होने वाले तमाम अफ़राद टैंपो में सफर कर रहे थें जिसे बस और दूद के टैंकर ने कुछ चल दिया जराय ने बताय के टैंपो में सवार च्छी की मौके पर ही मौत हो गए तीन अफ़राद ने हॉस्पिटल ले जाते वक्त रास्ते में ही दम तोड़ दिया मने मालों की शिनाक्त नहीं हो सकी 15 अक्टबर 2022 की आलमी इंडेक्स जो भारती शबीहा खराब करने की एक और लगातार कोशिश नजर आती है कि ये मौक अपनी आबादी को खुरा की यकीनी पराहमी नहीं करा सकता और घिजाई जरूरत पूरी नहीं कर सकता भूक मरी से मतालिख आलमी इंडेक्स जो सालना तोर पर जारी किया जाता है गुमरा हकुन जानकारी की एक अलामत बन गया है हंगर इंडेक्स की तरफ से जारी भूक मरी से मतालिख 2022 की आलमी रिपोर्ट में भारत को 121 मुलकों में 107 वा दरजादी आ गया है इंडेक्स की गिंती के लिए जो चार इशारे इस्तेमाल किये गए हैं उन में से तीन का तालुग बच्चों की सहसे हैं और ये पूरी आबादी की नुमाइंदगी नहीं कर सकता चौथा और सबसे एहम कम तख्जगे वाली आबादी के तनाजब का तख्मिना हैं जो महस तीन हजार से बहुत छोटे नमूने की राय पर मुबनी है ये रिपोर्ट ना सिर्फ हाखायक से दूर हैं बलके हुकुमत की तरफ से की गई इन कोशिशों को जान बूच कर नजर अन्दास करती हैं जो इसमें अपनी आबादी के लिए खास तोर पर कोवीट आलमी वबा के दौरान सब को खुराक पराहम करने को यखीनी बनाने के लिए की गई है कोलंबिया के पैन अमेरिकन हाईवे पर एक मसाफिर बस बलट गई जोसके नतीजे में 20 अफराद हलाग जबके 15 देगर जखमी हो गए हैं जखमियों को इलाज के लिए इस्पिताल में दाकल करा दिया गया है खबर के मताबिक मसाफिर कोलंबिया के जुनूब मगरिबी कोने में वाके बंदरगाई शहर टोमाकू और शुमार मश्रिक में 320 किलो मिटर दूर कैली के दरमियान सफर कर रहे थी इसी दोरान बस पलेट गए डिपार्टमेंट ट्रैफिक पॉलिस के कैप्टन ने कहा हैं कि बद खिसमती से हमारे पास 20 अफराद के हलाकत की तस्दीख हुई है बदाया गया है कि ब्रेक सिस्टम के खराबी की वज़े से यहारे साप पेश आया है इस दोरान जगमियों को निकालने और मरने वालों को निकालने में 9 घंटे लग गए है हैदरबाल साइबर क्राइम पॉलिस ने खातून को तोहफा रवारा करने के नाप ठख लेने वाले दोकेबाजों को गिरफतार कर लिया है गिरफतार शुद्गान में घाना से तालुख रखने वाला एलूट पीटर और नाइजेरिया का रूमांस शामिल है तफसिलात के मताबिक बेगम पीट से तालुख रखने वाली खातून ने शिकायत दर्च करवाई थी कि एक शच्छ ने सोशल मीडिया के दरिये उससे अपना तारूफ अमेरिका के डॉक्टर के तोर पर करवाया बारज़ा उनके दर्मियान चैटिंग हो रही थी इस असना में इस अजनवी ने वड़ाए के वो एक पार्सल भिजवा रहा है जिसमें सोने के जबरात, एलेक्टरॉनिक अशिया और कुछ नगद रखम है बालज़ा एक और शख्स ने मतासरा खातून को फोन करके अपना तारूफ देहली इंटरनेशनल एरपोर्ट के कस्टम डिपार्टमेंट के औरेदार के तौर पर करवाया उसने तोफ़े की वसूली के लिए कस्टम टेक्स अदा करने का मुतालबा किया मुगतली बहानों से खातून सी 2.2 लैक रुपे की रख मुशूल की गए और इसके बाद फोन बंद कर दिया गया शिकायट मिलने के बाद इस मामले की तहकीखात करते वे पॉलिस ने मुल्जमीन को देहली से गिरफतार करके शेहर मुन्तकल कर दिया कर दिया मुशूल कर दिया मुशूल कर दिया है एक और परसन ने विक्तिम को कॉल किया और बोला कि मैं एक कस्टम डिपार्टमेंट को ओपिशन हूँ और उसको बोला कि जो भी गिफ्त और उसको वापस कर दे तो इस तरह टोटल 2.2 लैक विक्तिम से अलग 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 चार्जिस में कलेक दिया जब इंवेस्टिकेशन हुई तो पता चला कि यह जो नंबर्स है जो एक यूस के नंबर्स है तो डैली से उपरेट हो रहे हैं और उसके बाद यह भी मालूपढ़ा है डैली में जो हैं उसके एक इंस्टाक्राप प्रोफाइल और फेस्बॉक प्रोफाइल बनाई हैं इसे प्रोफाइल और कुछ नंबर से वो लोग कई लोगों से चार्ट करते हैं और इस तरह से इस केस को ट्रैक करने में जो बोला स्टेड़े जाता है तुपरवाइजरी अंदर तुपरविजिन ओफ के एक लग सौधी रियाल को जब्द कर लिया जो 500 सौधी रियाल की 200 नोटों के बंडल को एक कवर में रखकर शार्जा के लिए रवाना होने वाला था उस शफिकी शिनाख हिदरबाद के यूनुस मुहम्मद के हैस्जा से होई हैं और एक वाके में कस्टम्स के ओर दारों नहीं मिसर के एक और शहरी के पास 802 ग्राइज जबरास जब्त के लिए जो कोए से हिदरबाद पहुंचा था अजीम शेहर हिदरबाद को बैनुल अख्वामी एवार्ट मिला है O.R.R. के पास की हर्याली ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी एवार्ट जीत लिया है इस मौके पर वजीर के टियान ने HMDA की सताइश की International Association of Hearticulture Producers in जुनूबी कोरिया ने जेरे इतमाम ग्रीन जुम्रा लीविंग के तहत हिदरबाद को वर्ल्ड सिटी ग्रीन एवार्ट पेश किया गया और देदारों ने कहा कि इस बैनुल अख्वामी एवार्ट की बुनियादी वजे चीफ मिनिस्टर के सियार के जरिये हर्याली को बढ़ाने के लिए हुकूमत के जानब से किये गए अग्रमाद हैं खाबिने जिक्रे हैं कि हैदरबाद वाहे शेहर हैं जोसे हिंदुस्तान से ये वार्ड मिला है मेगम मौसमियाद के मताबिक रियासत लंगाना में इस महा की सतरा तारीक तक रियासत में हल्की से उस्त बारिश काइम कान हैं हवा के कम दबाव के जिरियासर शेहर हैदरबाद के कई इलाखों में बारिश हुए मेगम मौसमियाद के मताबिक रियासत में इस महा की सतरा तारीक तक हल्की से उस्त बारिश का इमकान है इसी दोरान निजामबाद शेहर में आदे घंटे तक शदीद बारिश हुए जसके नतीजे में नशेबे इलाखों में पानी दाकिल हो गया रेलवे स्टेशन में घुटनों तक पानी दाकिल हो गया जिले में एक हफ़ते से जारी बारिश के बारिश धान की फसलों को नुकसान पहुँचा और जमीन बोस हो रही है और अब आखिर में एक नजर है ड्लाइंस पर डिजिटल इंडिया मिशन पियम मोदी जमू कश्मीर में दो डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स का करेंगे फ्तिता बारत ने ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट 2022 को कर दिया मुस्तरित कहा के हिंडुस्तान की शबीहा को दाख़दार करने की यह मुसलसल कोशिश है करनाटक में खौफनाग सड़कारिसान नौफ राधलाग तीन गाड़ियों के आपस में तसादम के नतीजे में पेश आया हादिसा वजिरियाजमोदी की पॉलिसियों की वदे से बेरोजका ठोकरे खाने पर मजबूर राहूल गांदी का वैयान शिंशबाद एरपोर्ट पर एक लाग सौधी रेयाल और भारी तलाई जिवराद सब्त BBN News में फिलाल इतना ही तासातरीन आपडेट्स के लिए देखते रहिए BBN News लीटेल्स दस्तियाब है इसके अलावा भारत भर में किसी भी एरिया में अगर आप वीवियन चानल देखना चाहते हैं तो आप अपने केबल ऑपरेटर को इसके लिए कह सकते हैं आपकी डिमांड पर वो जरूर BBN चानल टेलिकास्ट करेंगे क्योंकि BBN एक free to air चानल है इसके लिए आपको सिर्फ हमारे दिये गए नंबर पर केबल ओपरेटर से कॉल या वाटसाप पर मेसेज करवाना है हम आपके केबल ओपरेटर तक BBN चानल पहुचा देंगे जिससे वो आपके एरिया में टेलिकास्ट कर सकते हैं इसके लिए चानल की हमारी पूरी टीन लगातार कांग कर रही है ताके आप तक BBN चानल को पहुचाया जाए इसके अलावा BBN चानल को भारत भर में रिपोर्टर्स की जरूरत है अगर आप सहाफी हैं और BBN चानल से जुणना चाहते हैं तो आप भी दिये गए नमबर पर रब्त कर सकते हैं